नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE double two में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Francis Turbine और Kaplan Turbine के बीच में क्या डिफरेंस है। फ्रांसिस और Kaplan Turbine दोनों रिएक्शन टरबाइन हैं, क्योंकि दोनों टरबाइन में जो पावर प्रोड्यूस की जाती है वह प्रेशर एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी की मदद से प्रोड्यूस की जाती है। तो आज हमने इस वीडियो में कुछ फैक्टर्स आपको सामने आपको नज़र आ रहे हैं जिसके आधार पे बताएँगे कि दोनों टरबाइंस में क्या-क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले बात करें कि जो Francis Turbine है यह एक ओल्ड टरबाइन है और Kaplan Turbine एक नई टरबाइन है। तो पहला जो फैक्टर है वो है इन्वेंटर, कि Francis Turbine को किसने इन्वेंट किया, Kaplan Turbine को किसने इन्वेंट किया। Francis Turbine को जेम्स बी फ्रांसिस ने इन्वेंट किया था, जो एक ब्रिटिश अमेरिकन सिविल इंजीनियर हैं और उन्होंने इस टरबाइन को यूएस के लोवेल शहर में इन्वेंट किया था। उस समय वो एक हेड इंजीनियर थे लोक्स और कैनाल कंपनी के अंदर। और Francis Turbine एक इनवर्ड फ्लो रिएक्शन टरबाइन है और इस तरह की यह पहली हाइड्रोलिक टरबाइन है। अगर हम Kaplan Turbine की बात करें, Kaplan Turbine की जो डेवलपमेंट है वो 20वीं शताब्दी के शुरुआत में हो गई थी और इसको प्रोफेसर डॉक्टर विक्टर Kaplan ने इसको इन्वेंट किया था, जो एक ऑस्ट्रियन इंजीनियर थे। और इनकी जो यह डेवलपमेंट थी वर्ष 1913 से 1922 के, के बीच में यह रही। तो तकरीबन इसने 9 साल इसमें लगे पूरी तरह से Kaplan Turbine को डेवलप करने में, क्योंकि बीच में क्या था कि Kaplan Turbine में कुछ कैविटेशंस प्रॉब्लम भी आ गई थी, तो उसको दुरुस्त करने में 1923 से 1922 के बीच का समय लग गया। और यह जो Kaplan Turbine है बेसिक एरोफॉइल थ्योरी पर आधारित है और इसमें जो प्रोपेलर यूज़ करते हैं वो एयरप्लेन प्रोपेलर के बिल्कुल सिमिलर होता है। जो अगला फैक्टर है वो है head. Francis Turbine medium head turbine है जिसका हेड 60 से 250 मीटर तक हो सकता है। जो Kaplan Turbine है यह एक लो हेड टरबाइन है जिसका हेड 30 मीटर तक हो सकता है। अगला जो फैक्टर है वो है टाइप ऑफ टरबाइन, कि किस टाइप की ये टरबाइंस हैं। Francis Turbine एक मिक्स्ड फ्लो टरबाइन है, क्योंकि इस टरबाइन में जो वाटर एंटर करता है वो रेडियल डायरेक्शन में एंटर करता है और जब वो एग्जिट करता, जो एग्जिट होगा तो उसको वो एक्सियल डायरेक्शन में होगा। तो जो Francis Turbine है इसमें radial direction plus axial direction है, इसलिए इसको हम मिक्स्ड फ्लो टरबाइन कहते हैं। जबकि जो Kaplan Turbine है इसमें जो वाटर एंटर करेगा एक्सियल ही एंटर करेगा और एक्सियल डायरेक्शन में ही वो एग्जिट करेगा। यह एक एक्सियल फ्लो रिएक्शन टरबाइन है।
नेक्स्ट है माउंटिंग ऑफ शाफ्ट, कि दोनों टाइप्स की टरबाइन में जो शाफ्ट की माउंटिंग किस प्रकार से होती है। Francis Turbine के केस में जो शाफ्ट की माउंटिंग है वो दोनों डायरेक्शन में हो सकती है, वो वर्टिकल डायरेक्शन में भी हो सकती है और वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी हो सकती है। लेकिन Kaplan Turbine के केस में जो शाफ्ट की माउंटिंग है वो सिर्फ वर्टिकल डायरेक्शन में होती है। नेक्स्ट फैक्टर है नंबर ऑफ वेन्स, कि रनर पर कितने वेन्स लगे होते हैं। Francis Turbine में जो ब्लेड्स या वेन्स लगे होते हैं वो 16 से 24 के बीच में हो सकते हैं आवश्यकता अनुसार, जबकि जो Kaplan Turbine है उस केस में जो रनर होता है उसमें जो संख्या होती है जो ब्लेड्स की वो 4 से 8 होती है। अगर आप देखें ये इसका रनर है और ये इसका हब या बोस जिसे हम कहते हैं, और ये जो ब्लेड्स हैं इनकी संख्या 4 से 8 के बीच में हो सकती है। अगला फैक्टर है रनर वेन्स एडजस्टमेंट, कि जो रनर है उस पर वेन्स की एडजस्टमेंट किस प्रकार से होती है। Francis Turbine में जो रनर वेन्स होती हैं वो शाफ्ट के साथ फिक्स होती हैं, इसलिए उन्हें एडजस्ट नहीं किया जा सकता। लेकिन Kaplan Turbine के केस में जो रनर वेन्स होती हैं वो एडजस्टेबल होती हैं, उनको आवश्यकता अनुसार एडजस्ट किया जा सकता है। Losses in runner, Francis Turbine में जैसे कि हमने बात की जो नंबर ऑफ ब्लेड्स होते हैं वो 16 से बीच के, 16 से 24 के बीच में होते हैं, तो इस कारण जो सॉलिड और लिक्विड के बीच में ज़्यादा कॉन्टैक्ट सर्विस होता है, कॉन्टैक्ट सरफेस होता है, इसलिए रनर में ज़्यादा लॉस होते हैं। जबकि Kaplan Turbine में जो कॉन्टैक्ट सरफेस है सॉलिड व लिक्विड के बीच में कम होता है, क्योंकि जो नंबर ऑफ ब्लेड्स होते हैं रनर पे वो 4 से 8 के बीच में ही होते हैं, इसलिए रनर लॉस कम होता है। नेक्स्ट फैक्टर है फ्लो रेट। जो Francis Turbine है वो मीडियम फ्लो रेट टरबाइन है, जो Kaplan Turbine है ये लार्ज फ्लो रेट टरबाइन है। मैकेनिज्म, Francis Turbine का जो गवर्निंग मैकेनिज्म है कॉम्प्लेक्स नहीं होता, क्योंकि इसमें जो गवर्नर यूज़ करते हैं वो ऑर्डिनरी गवर्नर होता है। Kaplan Turbine के केस में जो गवर्निंग मैकेनिज्म है वो कॉम्प्लेक्स होता है, क्योंकि इसमें हैवी ड्यूटी गवर्नर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट फैक्टर है साइज़। जो Francis Turbine का जो साइज़ होता है वह Kaplan Turbine के साइज़ से थोड़ा सा ज़्यादा लार्ज होता है, और जो Kaplan Turbine का साइज़ है वो छोटा होता है Francis Turbine के कंपैरिजन में। स्पेसिफिक स्पीड, अब स्पेसिफिक स्पीड की अगर हम बात करें उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है N S equal to N under root P H raise to power five by four. तो इससे हम देख सकते हैं कि जिस टरबाइन का हेड ज़्यादा होगा उसकी स्पेसिफिक स्पीड कम होगी, और जिस टरबाइन का हेड कम होगा उसकी स्पेसिफिक स्पीड ज़्यादा होगी। तो जैसे Francis Turbine एक मीडियम हेड टरबाइन है, तो Kaplan Turbine के कंपैरिजन में Francis Turbine की जो स्पेसिफिक स्पीड है वो कम होगी और Kaplan Turbine की जो स्पेसिफिक स्पीड है वो ज़्यादा होगी। अगला फैक्टर है एफिशिएंसी। Francis Turbine की जो एफिशिएंसी है वो Kaplan Turbine के कंपैरिजन में कम होती है, Kaplan Turbine की जो एफिशिएंसी है वो ज़्यादा होती है।
अगर हम बात करें कि इंडिया में जो Francis Turbine है कहाँ कहाँ किस किस डैम पर लगी हैं, तो आप देख सकते हैं कि जैसे ये टेहरी डैम है। टेहरी डैम ये उत्तराखंड में है, भगीरथी नदी पर, जिस पे यह और इंडिया का हाईएस्ट डैम भी इसको कहा जाता है, जिसकी हाइट 260.5 मीटर है। तो इसमें Francis Turbine लगी हुई हैं। कोयना डैम, कोयना डैम यह कोयना नदी पर बना हुआ है, कोयना नगर, जिला सतारा, महाराष्ट्र में, और इसकी जो हाइट है 103.2 मीटर की है और इसकी जो कैपेसिटी है 1960 मेगावाट है, जबकि टेहरी डैम की कैपेसिटी 2400 मेगावाट है, जो मैक्सिमम प्लान्ड है, और कोयना डैम में 18 Francis Turbine लगी हैं। भाखड़ा डैम, भाखड़ा डैम सतलुज नदी पर बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में है, जिसमें 10 Francis Turbine लगी हैं, जिसकी क्षमता जिसकी कैपेसिटी 1325 मेगावाट है। उसके बाद है नाथप्पा जाकड़ी डैम, जो सतलुज नदी पर बना है हिमाचल प्रदेश में, 1500 मेगावाट जिसकी कैपेसिटी है और जिसमें छः Francis Turbine लगी हैं और उसकी जो हाइट है वो सतासठ दशमलव पाँच मीटर है। उसके बाद नागार्जुन डैम, नागार्जुन डैम कृष्णा नदी पर बनाया गया है, तेलंगाना में है और 816 मेगावाट इसकी कैपेसिटी है और इसमें आठ Francis Turbine लगी हैं और इसकी हाइट 124 मीटर है। अगर हम वैसे ही बात करें Kaplan Turbine कहाँ कहाँ पर है इंडिया में, आप देख सकते हैं। हीराकुंड डैम है जो उड़ीसा में है, महानदी पर यह बना है। निजाम सागर डैम जो आंध्र प्रदेश में है, नानजीरा रिवर पर इसको बनाया गया है। तुंगभद्रा डैम यह तुंगभद्रा नदी पर बना है और कर्नाटक में है। और एक डैम है जिसकी हम बात करें सरदार सरोवर डैम। सरदार सरोवर डैम, इस डैम में फ्रांसिस और Kaplan दोनों टरबाइंस लगी हैं। इस डैम में पांच Kaplan हैं और तकरीबन छः इसमें Francis Turbine लगी हैं और ये गुजरात में है, नर्मदा नदी पर ये बना हुआ है, जिसकी कैपेसिटी 1450 मेगावाट है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में बात की कि Francis Turbine और Kaplan Turbine के बीच में क्या डिफरेंस है, इसको किसने इन्वेंट किया और किन किन फैक्टर्स पे आप इसको कैटेगराइज कर सकते हैं, और दोनों की दोनों हमारी रिएक्शन टरबाइन है। मैं फिर से बता दूं कि जो फ्रांसिस और Kaplan Turbine है, दोनों में हम ड्राफ्ट ट्यूब का यूज़ करते हैं। इम्पल्स टरबाइन में ड्राफ्ट ट्यूब का यूज़ नहीं करते, जैसे इम्पल्स टरबाइन पेल्टन टरबाइन होती है। और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। थोड़ी सी सिमिलरिटी इन दोनों के बीच में ये होती है कि जो केसिंग हम यूज़ करते हैं दोनों में स्पाइरल केसिंग का हम यूज़ करते हैं, दोनों में ड्राफ्ट ट्यूब है लगी होती है।
ठीक है, बस वही है कि Francis Turbine मीडियम हेड के लिए, Kaplan Turbine लो हेड के लिए है। तो एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ किस किस आधार पे हमने इनको डिफरेंट को बताया था। इन्वेंटर के आधार पर, हेड के आधार पर, टाइप ऑफ टर्बाइन के आधार पर, शाफ्ट माउंटिंग के आधार पर, नंबर ऑफ वेन्स रनर में कितनी लगी हैं, रनर वेन्स की एडजस्टमेंट पे हमने बताया है, लॉसेज इन रनर के आधार पे बताया है, दोनों में फ्लो रेट के आधार पे बताया है, मैकेनिज्म क्या-क्या हो सकता है, साइज़ के आधार पे, स्पेसिफिक स्पीड के आधार पर और एफिशिएंसी के आधार पर। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको थोड़ा पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। मैं कुछ और एग्जांपल आपको देना चाहूँगा, जैसे Francis Turbine के इंडिया में कावेरी डैम बना हुआ है, चंबल डैम है, हीराकुंड में भी जो हमने बात की थी ये है, इसमें Francis Turbine भी लगी हैं और Kaplan की हम बात कर चुके हैं। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पेल्टन टर्बाइन और Francis Turbine के बीच में क्या डिफरेंस होता है, Kaplan Turbine और प्रोपेलर टर्बाइन के बीच में क्या डिफरेंस होता है।